दोस्तों आईपीएल के ऊपर आज के दिन कुल 10 बड़ी अपडेट निकल करके सामने आ रही है, जहां पे पहली अपडेट है मुंबई इंडियंस के नए प्लेयर्स को लेकर। इसके बाद IPL 2024 का पहला trade Chennai Super Kings, Rcb और भी कई सारी बड़ी अपडेट आईपीएल के ऊपर निकलकर सामने आ रही है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको इन सभी खबरों के बारे में पूरा इन्फॉर्मेशन देंगे। तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें, वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम आपको बता दें कि अगर आप आईपीएल से रिलेटेड कोई भी न्यूज सबसे पहले पाना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पे फॉलो करें। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और वन बाय वन आईपीएल से रिलेटेड सभी न्यूज दे देते हैं। तो इस लिस्ट की पहली बड़ी अपडेट है राजस्थान रॉयल्स की टीम की तरफ से। तो राजस्थान रॉयल्स की टीम ने अपने सुपरस्टार बल्लेबाज जॉस बटलर को मल्टी ईयर कॉन्ट्रैक्ट का प्रपोजल दिया है, जहां पे राजस्थान रॉयल्स की टीम चाहती है कि यहां पर से अगले चार साल तक जॉस बटलर राजस्थान रॉयल्स के फ्रेंचाइजी के लिए दुनिया भर में जो क्रिकेट लीग होगा और जिसमें राजस्थान की फ्रेंचाइजी पार्टिसिपेट करेगी, जैसे कि पार्ल रॉयल्स की टीम है, तो वैसी टीमों में जॉस बटलर खेले और इसके लिए करोड़ों का ऑफर राजस्थान की तरफ से बटलर को मिल चुका है। इसके बाद इस लिस्ट की दूसरी बड़ी अपडेट है दिल्ली कैपिटल्स की टीम की तरफ से।
तो दिल्ली कैपिटल्स के दो एसोसिएटेड कोच को हटा दिया गया है, जिसमें नाम आता है अजीत अगरकर और शेन वॉटसन का। यानी कि IPL 2024 में दिल्ली कैपिटल्स के कोचिंग स्टाफ में आपको अजीत अगरकर और शेन वॉटसन देखने को नहीं मिलेंगे। गौरतलब है कि दिल्ली कैपिटल्स के पास पहले से रिकी पोंटिंग और दादा यानी कि सौरव गांगुली के रूप में दो काफी बेहतरीन कोच मौजूद है। तो दिल्ली कैपिटल्स को अजीत अगरकर या फिर शेन वॉटसन जैसे बड़े प्लेयर्स की कमी महसूस नहीं होगी। तो इस वजह से दिल्ली कैपिटल्स की टीम ने अजीत अगरकर और शेन वॉटसन को कोच के पद से हटा दिया है और अब ये टीम गांगुली और इसके साथ ही पोंटिंग के साथ ही कंटिन्यू करेगी। इसके बाद इस लिस्ट की तीसरी बड़ी अपडेट है चेन्नई सुपर किंग्स की टीम की तरफ से। तो चेन्नई सुपर किंग्स के ऊपर टीम इंडिया के पूर्व स्पिनर हरभजन सिंह ने काफी बड़ा बयान दिया और हरभजन सिंह ने बताया कि IPL 2024 में जब एमएस धोनी खेलेंगे तो वो और बेहतरीन फिटनेस के साथ आप सभी को नजर आएंगे। इस साल तो एमएस धोनी के पैर में चोट था, जिस वजह से धोनी के फिटनेस पर असर पड़ रहा था, लेकिन हरभजन सिंह के अकॉर्डिंग एमएस धोनी IPL 2024 में बेहतरीन फिटनेस के साथ कंटिन्यू करेंगे और जब वो सीएसके की टीम में आएंगे तो और बढ़िया फिटनेस लेकर के आने वाले हैं। इसके बाद इस लिस्ट की चौथी बड़ी अपडेट है लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम की तरफ से। तो लखनऊ सुपर जायंट की टीम के ऑनर ने बताया कि नए स्टेडियम में फैंस को एकजुट करना काफी डिफिकल्ट टास्क होता है। यानी कि लखनऊ सुपर जायंट के ऑनर के अकॉर्डिंग किसी भी नए स्टेडियम में खास तौर के आईपीएल के मैचों में फैंस को एकजुट करना काफ़ी डिफिकल्ट काम होता है, लेकिन लखनऊ और इंडिया भर से जनता ने आकर के लखनऊ सुपर जायंट के इकाना स्टेडियम को अच्छी तरीके से भर दिया, जिससे मैच देखने में काफ़ी बढ़िया मजा आ रहा था। इसके बाद इस लिस्ट की पांचवी बड़ी अपडेट है IPL 2024 के लिए मुंबई इंडियंस की टीम के नए प्लेयर्स को लेकर। तो मुंबई की टीम ऑक्शन में जिन खिलाड़ियों को मुख्य रूप से टारगेट कर सकती है उसमें पहला बड़ा नाम आता है यहाँ पे सुनील नारायण का। चूंकि मुंबई इंडियंस की टीम को स्पिनर की तलाश है, मुंबई के पास पहले से काफी बढ़िया बैटर और काफी बढ़िया बॉलर्स है, तो मुंबई को जस्ट सिर्फ स्पिनर्स की तलाश है। तो ये टीम ऑक्शन में सुनील नारायण के ऊपर 100% बोली लगाएगी। और इसके बाद इस लिस्ट में दूसरा बड़ा नाम आता है वाशिंगटन सुंदर का। और अगर वाशिंगटन सुंदर ऑक्शन का पार्ट बनेंगे तो मुंबई की टीम इस प्लेयर को भी टारगेट करेगी, क्योंकि कुमार कार्तिकेय का प्रदर्शन उतना बढ़िया नहीं है। तो इस वजह से ये टीम चाहती है कि अगर नटराजन ऑक्शन का पार्ट बने तो उनको खरीदा जाए, क्योंकि नटराजन पावर प्ले में सटीक गेंदबाजी करके देंगे और निचले क्रम में ताबड़तोड़ छक्का चौका भी लगाएंगे। तो इस वजह से मुंबई इंडियंस की टीम चाहती है कि वाशिंगटन सुंदर को ऑक्शन में टारगेट किया जाए। और इसके साथ ही मुंबई इंडियंस की टीम कुछ विदेशी गेंदबाज जैसे कि मिचेल स्टार्क को भी टारगेट कर सकती है,
क्योंकि काफी सारे रिपोर्ट्स में क्लेम किया गया है कि जोफ्रा आर्चर को मुंबई इंडियंस अपने स्क्वाड से बाहर करेगी, तो उनके भरपाई के लिए हो सकता है कि मिचेल स्टार्क को मुंबई की टीम ऑक्शन में टारगेट कर ले। तो यह था मुंबई इंडियंस के द्वारा टारगेट किए जाने वाले कुछ बड़े प्लेयर्स की लिस्ट। आपके हिसाब से मुंबई की टीम को कौन कौन से प्लेयर्स को टारगेट करना चाहिए कमेंट में बताएं, और कमेंट में यह भी बताएं कि अगली वीडियो में कौन सी टीम के टारगेट प्लेयर्स की लिस्ट देखना चाहेंगे, जिस टीम के ऊपर
सबसे अधिक से अधिक कमेंट आएगा उस टीम के टारगेट प्लेयर्स का नाम हम अगली वीडियो में बता देंगे। इसके बाद इस लिस्ट की छठवीं बड़ी अपडेट IPL 2024 के पहले Trade Window को लेकर। तो IPL 2024 का पहला Trade Window ऑफिशियल स्टार्ट हो चुका है और इसमें Rcb की टीम ने यहां पे कोलकाता के ऑलराउंडर आंद्रे रसेल को ट्रेड का प्रपोजल दिया है, क्योंकि Rcb टीम के दिनेश कार्तिक को हो सकता है कि Rcb बाहर कर दे, तो उनके भरपाई के लिए Rcb को बेहतरीन फिनिशर की तलाश है। तो ये चाहती है कि आंद्रे रसेल को ट्रेड करके अपने स्क्वाड में शामिल किया जाए और इसके लिए Rcb और कोलकाता मैनेजमेंट के बीच अंदर ही अंदर बातचीत चल रहा है। हालांकि इस बात के काफी कम चांस है कि कोलकाता की टीम रसल को ट्रेड के लिए अवेलेबल करेगी, लेकिन अगर करेगी तो Rcb इस ट्रेड में बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टेड रहेगी। इसके बाद इस लिस्ट की सातवीं बड़ी अपडेट है सुरेश रैना को लेकर। तो रैना ने बताया कि जब आईपीएल में उनको कप्तानी का ऑफर मिला था तो उन्होंने कप्तानी करने से बिल्कुल ही मना कर दिया था, क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि उनके कप्तानी के अंदर महेंद्र सिंह धोनी खेले, क्योंकि वो धोनी का इतना ज्यादा रिस्पेक्ट करते थे ताकि वो चाहते थे कि रैना के कप्तानी में धोनी ना खेले। तो इसी वजह से सुरेश रैना ने कैप्टनशिप के प्रपोजल को ठुकरा दिया और वो कभी भी आईपीएल में कप्तान बनना पसंद नहीं किए। तो रैना का ये काफी बेहतरीन गेस्चर आईपीएल में हम सभी को देखने को मिला था। इसके बाद इस लिस्ट की आठवीं बड़ी अपडेट है सनराइजर्स हैदराबाद की टीम की तरफ से। तो हैदराबाद की टीम जॉनी बेयरस्टो को वापस से अपने स्क्वाड में लाना चाहती है, क्योंकि हैदराबाद को बेहतरीन ताबड़तोड़ सलामी बल्लेबाज की तलाश है। तो हैदराबाद चाहती है कि अगर जॉनी बेयरस्टो ऑक्शन में आएंगे तब ये किसी भी हाल में हैरी ब्रुक को बाहर करेगी और उससे जो लगभग सवा तेरह करोड़ रुपए आएगा उसमें से आठ से दस करोड़ खर्च करेगी, तब आसानी से बेयरस्टो हैदराबाद में चले आएंगे। तो हाईली चांस है कि हैदराबाद ऑक्शन में अगर बेयरस्टो आएंगे तो उनके पीछे हाथ धोकर के पड़ जाएगी। वहीं इस लिस्ट की नवी बड़ी अपडेट है एशिया कप को लेकर। तो एशिया कप के हवाले से बहुत बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि केएल राहुल और जसप्रीत बुमराह एशिया कप के सिलेक्शन के लिए पूरी तरीके से अवेलेबल है। यहां पर से दो महीना एशिया कप के स्टार्ट होने में बचा हुआ है, तो ये दोनों प्लेयर्स एशिया कप के लिए अपने आप को अवेलेबल बता रहे हैं और इनका फिटनेस रिपोर्ट भी ऐसा ही बता रहा है। वहीं इस लिस्ट की दसवीं अंतिम अपडेट है एशियन गेम्स को लेकर। तो एशियन गेम्स जो कि वनडे वर्ल्ड कप से कुछ दिन पहले स्टार्ट होगा, मोस्ट प्रोबेबली तेईस सितंबर से स्टार्ट होगा। तो इसमें शिखर धवन भारतीय टीम की कप्तानी करेंगे और स्क्वाड में आपको रिंकू सिंह, यशस्वी जायसवाल, ऋतुराज गायकवाड़, उमेश यादव, एन जगदीशन जैसे बड़े बड़े प्लेयर्स देखने को मिलेंगे जिनका आईपीएल में प्रदर्शन बढ़िया था। तो ये था आईपीएल से रिलेटेड आज के दिन कुल दस बड़ी अपडेट। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।